तो दोस्तों, आखिरकार Bobby Deol ने भी अपना डिजिटल डेब्यू कर ही डाला। सईद हुसैन जैदी की the class of eighty three से इंस्पायर होकर Class of eighty three movie बनी है रेड चिलीज के प्रोडक्शन हाउस में, जिसे आज नेटफ्लिक्स के प्लेटफॉर्म पर रिलीज की गई है। इसे डायरेक्ट किया है अतुल सवरवाल ने। हालांकि ये एक ऑनसॉम्बल कास्ट मूवी है, पर इसके लीड कैरेक्टर है Bobby Deol. पहली बार के लिए एक बड़े रोल में अनूप सोनी भी दिखेंगे। डार्क थ्रिलर ड्रामा वाले इस मूवी की कहानी है एटीज़ के दशक की, जब मुंबई में कॉटन मिल मालिक और सरकार की लड़ाई में आम लोग पिसते हैं। मूवी के शुरू में पनिशमेंट पोस्टिंग लेकर पुलिस की ट्रेनिंग एकेडमी में डीन बनकर नासिक आते हैं बॉम्बे पुलिस के सबसे होनहार ऑफिसर विजय सिंह, और विजय सिंह के किरदार में है Bobby Deol. मुंबई में बढ़ता अंडरवर्ल्ड, गैंगस्टर्स और उनके साम्राज्य को खत्म करने के लिए डीन विजय सिंह अपने ही स्टूडेंट्स में से एक स्क्वाड खड़ा करते हैं। फाइव हेडेड वाले इस स्क्वाड में है शुक्ला, जाधव, असलम, सुर्वे और वारदे। अंडरकवर में रह के ये पांचों पुलिस वाले Kalsekar के आदमियों का एक के बाद एक एनकाउंटर करते हैं। क्या डीन विजय सिंह और उनका स्क्वाड आखिर तक Kalsekar और उसके साम्राज्य को खत्म कर पाते हैं, या कानून के शिकंजे में उनके फिर से पनिशमेंट पोस्टिंग हो जाती है? जानने के लिए तो देखनी पड़ेगी एक घंटा अड़तीस मिनट की मूवी क्लास ऑफ तिरासी। कहानी में इमोशनल टच तो है, पर बहुत कम समय के लिए। विलन भी है पर दमदार नहीं। पुलिस वाला हीरो जबरदस्त है, पर बीच बीच में सुसाइड अटेम्प्ट करते रहते हैं। ऐसी कुछ बातें प्लॉट को कमजोर करती हैं। स्पेशली विलन अगर थोड़ा मजबूत होता तो कहानी में और मजा आता। दोस्तों, अगर एक्टिंग की बात करें तो Bobby Deol ने बहुत शानदार एक्टिंग की है। सीरियस रोल में विश्वजीत प्रधान और अनुप सोनी का एक्टिंग भी बहुत अच्छा है। Background music, cinematography, editing, eighties का लुक, हर चीज दिल को छू जाने वाला है। तो दोस्तों, ज्यादा क्या सोचना, थोड़ा सा ही तो टाइम लगेगा, निकालिए और नेटफ्लिक्स के सामने बैठ जाइए। यकीन मानिए आपको बहुत मजा आने वाला है। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। कोई सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में बताइए, और आने वाले समय में और भी अच्छी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा।